दोस्तो आज मैं बताऊंगा बिना अंडा के अमलेट कैसे बना है मेरा नाम है प्रेम धनी मैं की यूटूब क्या ज़ाता हूँ जिसका नाम है सबसे अच्छा देखो पिसे देखिए और बताईए क्या ये लग रहा है कि बिना अंडे का अमलेट है और इसका स्वाद भी वैसा ही है और बनाना बहुत ही असान है और बच्चों को अस्कूल ले जाने के लिए भी दे सकते हैं तो देखिए ये कैसे बनाया जाता है तो ये है अरा मिर्ठी कटा हुआ ये है धनिया पत्ती कटा हुआ ये है प्याज कटा हुआ और ये है लासुल कटा हुआ 100 गराम बेशन डालेंगे पच्चास गराम मैदा डालेंगे जो बेशन से आधा है एक चमच बाइकिंग पौडर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे फिर सब को अच्छी तरह से मिला लेंगे अब इसमें दो कप पानी डालेंगे पानी डाल कर इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि इसमें लुगदी ना बना रहा जाए इसे अच्छी तरह से मिलाना चाहिए ताकि पूरी तरह से घुल जाए अब हम इसमें कटा हुआ प्याज डालेंगे जो पहले से ही काट रखा था कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे कटा हुआ अरा मिर्च डालेंगे और अब लासुन भी डाल देंगे कटा हुआ सब को मिला लेंगे कावा गरम कर लेंगे दो चमत तेल डालेंगे तेल को तावा पर हैला देंगे अच्छी तरह से तेल गरम हो गया है अब उस बनाए गए गोल को डालेंगे और तावा घुमा कर फैला लेंगे इसे हाथ से न फैलाए उपर में सूख गया है अब इसको पलट देंगे देखिए ये तयार हो चुका है आप इसे छोटा छोटा पीस बनाकर अंडा करी की तरह रस्तार बनाकर चावल के साथ भी खा सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर दीजिए नहीं तो राने दीजिए सबसे अच्छा देखो इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बेला आइकन भी दवाए क्योंकि और भी अच्छा चे वीडियो में अबलोड करता रहूंगा सब्सक्राइब करना है बहुत असान वीडियो के लिजिए रेटकलर का बटन है सब्सक्राइब का उसे दवाएए फिर बेल का बटन आएगा उसे दवाएए